असलामुलेकूम वेलकम वेक टू मैं यूटूब चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन खलिया बहुत ही डिलेसस लगता है यह खाने में चलिए इस रेस्पी को सुरू करते हैं एकदम रेश्टोरेंटी स्टाइल इसे बनाने के लिए हमने या पर वन केजी चिकन लिया है इ आठ काजू है अमने नारियल को इस तरह से स्लाइस कर लिया है ताकि ग्राइंड करने में आसानी हो यह दो टमाटर लिये हैं और हरी मिर्चे इसकी प्यूरी बनाएंगे प्याज का मिरिस्टा बनाएंगे यह कुछ खड़े मसाले हैं वन टिस्पून काली मिर्चे वन टिस्पून साबूत जीरा है उन्हें यह पर लॉंग लिया है साथ ताठ एक इस्टार है पत्थर के फूल है जावित्री है एक पड़ी लाइची है इसे बादियान के फूल भी कहते हैं इसका हम पाउडर बना लेंगे सभी मसालों का उन्हें कुछ इस्पैस्स लिये हैं यहां हमने धनिया पाउडर लिया है वन टीस्पून 1 टीस्पून कस्मीरी लाल मिर्चे वाफ टीस्पून हल्दी पाउडर है नमक अपने टेस्ट के पाउडर लिया है वन टीस्पून लाल मिर्चे तीखे पन के लिए यहां कुछ खड़े मसाले हैं यहां पर हमने फ्रेस दही लिया है फाइप टीस्पून के करेब हम प्याज को इस तरह से स्लाइस काट लेंगे बिरिस्टा बनाने के लिए जब भी आप प्याज बिरिस्ट बनाने के लिए जब बहुत अच्छे हिट होना चीए तब भी बिरिस्टा अच्छा को बनता है कि यहाँ हमे ठोल का पेंखी निकालना है देखे कलर चैन्ज हो गया है अब हमी से निकाल लेंगे अगर आप इसे ब्राउन करकर पुरा निकाल लेंगे 30-1 पाड निकाल लेंगे एती पर सेंट हीम पर सेंट बाद में फ्राई हो जाता है को मेंचकांध छी को चिकन डालेंगे आप इस रेश्पी को ड्रय करें काफी डिलेस लगता यह भी खाने में या या फिर आपके वहां जब भी गेश्ट आप इसे बना कर खिला है काफी करें हमने सभी चिकन के पीजिस को इसमें डाल दिया है इसे दो मिनटे से भून लेंगे कलर चेंज होने तक कि जब आप घलीया बनाएं तो ऐल की कन्तिटी ठोड़ा ज्यादा हिले क्योंकि एक में खनी धुटता है कि उसका टेंट । सकाथ अच्छा टेस्ट आता है अब चाहे तो ग्राइंड में भी कर सकते हैं अद्रक लसन का पेष्ट है हरी मीर्च और टमाडर का आमने प्यूरी बना लिया है खड़े मसालों का पाउडर है दही को अच्छी तरह से विप्ट कर लिया है अब हम चिकन में अद्रक लसन का पेष्ट डालेंगे और दो मिनट इसे भूनेंगे अब चिकन में अद्रक लसन की कौंटिटी थोड़ा ज्यादा ले उससे अच्छा फ्लेवर आता है इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे और दो मिनट के लिए हम इसे कवर कर देंगे और कि दो मिनट हो चुका है काफी ऐच्छी इच्छी फूबु आरे हैं राब लसं की ऐच्छे से पक चुका है चिकन में आप में इसमें सबी मसाले डालेंगे मिर्ज की कौफ्षें अपने हिसाब से ले सकते हैं क्यां कि हमने टमाटर में हरी मिर्च αι अब birthday चिकन खलिया बना रहे हैं इसके पहले हमने मतन खलिया की अप्लोड की है अगर आपको चाहिए तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम उसकी कि मसाली अघ्ठी तरह से मिक्स हो चुकchnet जिए हैं एकाण कीया हो टाकि चिकन में मसालों का फ्लेवर चाल सेそ but जाया कि क cole कर देंगे तो 2 मिनट हो चुका है अब हम इसमें भी ढालें लिए क्या हुम आप जब भी अधिर डालें अच्छी तरह से घुआ डाले तरह 2-3 मिनटे के लिए अच्छी तरह से भूले उसके बाद डही और विरिस्टा डालें इसने काजू का पेस्ट डालेंगे अब ध्यान से डालिएगा है मिस्टेक का जाफ हम रच डालेंगे बिरिस्ते डालें हाथों से क्रेश्च करकर डाली या फिर्छ्या करक्र डालें इसकी डेवी अच्छी पनती है एक तीक गाधा दरेंगे अगर आपको पुदीना पसद नहीं तो आप इसे अवेट कर सकते हैं बट इससे पुदीने से काफी अछा फलेवर आता है और हमें अच्छा भी लगता है इसका फलेवर तो जब भी हम बनाते हैं खलिया चिकन मटन तो ऐसे जरूरी से हमेट करते हैं पुदीने को इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे और हम 10 मिनिट के लिए हम इसे कफर करेंगे ताकि दही और बिरिस्ता और पेश्ट हमने जो डाला है वह अच्छी तरह से भून जाए और हम इसे कफर कर देंगे और बीच में एक दूबर चला लेंगे 10 मिनिट हो चुका है अब हम इसे चेक कर लेते हैं वाव कितना यम्मी लग रहा है देखने में आप खाने की तो बाती छोड़ दीजिए दीखी कितना पर्फेक्ट बना है यह अच्छी तरह से भून चुका है मसालों में और चिकन भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका है हम पीसेश चेक करकर दिखाते हैं कि देखें देखने में ही लग रहा है काफी टेंडर हो गया है पीसेश अच्छी तरह पानी बोईल होने के लिए रख दिया है अब इसमें पानी डालेंगे अब यह पर शिफ एक कप पानी लिया है आप ग्रेवी अपने हिसाब से बना सकते हैं तम ज्यादा कर सकते हैं बट खलीये की ग्रेवी थीक अच्छी लगती है अब इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे अब देखें इसकी घ्रेवी हमने इतनी रखी है अब इसमें धनिया पति डालेंगे और इसमें उबाल आने लगा है हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इसमें स्क्मूटी फ्लेवर दे लिए चार कुल जलाएंगे तो हम इसे कवर कर देंगे और ऐसे दस मिनट के लिए रहने देंगे इस मूगी फ्लेवर देने के लिए हमने चार कुल का अंगारा बना लिया है तो कड़ाई के बीच के सेंटर में हम एक प्याली रखेंगे इस तरह से अब हम इसमें चार कुल डालेंगे अब हम इसमें वंट इस्पुन घी एड़ करेंगे अब घी की जगह ओल भी इस्तिमाल कर सकते हैं अब हम इसे कवर कर देंगे 15-20 मिनट के लिए देखिए कितनी अच्छी तरह से इसमें से स्मूग निकल रहा है हमने लिप भी बंद कर दी ह ताकि इसमूग बाहर ना निकले एकदम रेष्टोरेंट जैसा इसमें टेस्ट आता है इसमूग फ्लेवर देने से अब हम इसे निकाल लेंगे बहुत ही इजी तरीके से हमने आपको यह बताया है रेष्पी आई होप कि आपको पसंद आया होगा अब हम इसे सर्फ करेंगे मटन खलिया की जो रेष्पी डाली है इससे काफी लोगों ने उसे प्यार दिया है काफी सराहा है इस रेष्पी को हम आपके काफी सुक्र गुजार है थेंक्यू सो मच इसलिए हमने आपके लिए चिकन खलिया की भी रेष्पी एक अपलोड की है तो देखिए गाईस चिकन आपको मिलती रहें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अल्ला आफीज